सबसे पहले आपको क्या करना है, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड जो है उसको डाउनलोड करना है। अपने प्ले स्टोर में जाना है, वहाँ जाके लिखना है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड। यहाँ ऊपर सर्च में इस, ये जो सर्च इंजन दिख रहा है इसको क्लिक करना है। फिर ऐसे लोगो वाला, सेम इसी लोगो वाला जो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड है इसको आपने डाउनलोड कर लेना है। मैंने डाउनलोड कर रखा है इसलिए ये अपडेट के लिए आ, मुझे बोल रहा है। तो आप सबसे पहले क्या करेंगे, इसको डाउनलोड करेंगे, ठीक है। डाउनलोड करने के बाद आपके पास माइक्रोसॉफ्ट वर्ड जो है वो खुल के आ जाएगा और उसके बाद आपने क्या करना मैं बता रहा हूँ। अच्छा, अब ये यहाँ दिख रहा है ना आपको, ये सबसे नीचे वाली लाइन में वर्ड दिख रहा है ना, इसको हम लोग इसी लोग ऐसे ही लोगो वाला आपके मोबाइल में डाउनलोड होके आ जाएगा। हम इसको करेंगे क्लिक। ऐसे हमने क्लिक किया तो आपके सामने ऐसी वाली स्क्रीन आएगी एक, ठीक है। ऐसी वाली स्क्रीन में एक ये जो ब्लैंक डॉक्यूमेंट दिख रहा है आपको, ब्लैंक डॉक्यूमेंट, इसको आप क्लिक करेंगे। इसको आपने जैसे ही क्लिक किया तो आपके सामने एक पूरी ब्लैंक जो स्क्रीन है वो आ जाएगी। अब आपने यहाँ पर लिखना है, ठीक है, या आप कहीं दूसरी जगह पे भी लिख सकते हो। जैसे आजकल बच्चे व्हाट्सएप फेसबुक पे ज़्यादा लिखते हैं, वहाँ पर टाइपिंग कर लो। टाइपिंग करने के बाद वहाँ से कॉपी कर लो, कॉपी करने के बाद यहाँ पर क्या करो, पेस्ट। तो चलिए मैं पेस्ट करता हूँ। ये वाला जो आपको दिख रहा है ये पेस्ट वाला ही ऑप्शन है, मैंने कुछ कॉपी कर रखा है उसको मैं यहाँ पेस्ट कर रहा हूँ, ठीक है। ये मैंने कर दिया इसको पेस्ट। देखो इस यहाँ आप जूम भी कर सकते हैं और उसके बाहर बाहर भी निकल सकते हैं। तो इसको कॉपी करने के बाद यहाँ नीचे आपको कुछ ऑप्शंस दिख रहे हैं ना, बी बोल्ड वाला दिख रहा है, अंडरलाइन वाला दिख रहा है और कलर वाला दिख रहा है। तो साथ में एक ये वाला, ये यहाँ आप क्लिक देखोगे, यहाँ ये इसको आप क्लिक करोगे तो यहाँ नीचे आपको साइज़ जो है वो कैलिबरी बॉडी के आगे लिखा ना इलेवन, ये साइज़ है, ठीक है। ये आपको साइज़ जो है कितना बताया गया है ऐसे लिखने के लिए, उसके अकॉर्डिंग आप लोग साइज़ जो है वो यहाँ से सेट कर लेंगे। ये English है, अब मैंने ये English लिख रखा है तो हम इसका साइज़ जो है वो सेट करेंगे। English के लिए साइज़ कितना बताया है, कितना बताया है, font size should be twelve for English and fourteen for Hindi. तो चलिए इसका हम लोग क्या करते हैं, इसका साइज़ जो है वो सिलेक्ट करते हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना है, आपको इसको करना सबसे पहले सिलेक्ट।
ऐसे आपने किया इसको, तो इससे आप यहाँ आप सेलेक्ट ऑल भी कर सकते हैं। देखो सेलेक्ट ऑल हो गया, सेलेक्ट ऑल हो गया। तो अब ये देखो नीचे साइज़ जो है सबका एक जैसा नहीं था, टेन पॉइंट फाइव साइज़ था, तो हमें कितना करना है, ट्वेल्व करना है। तो हम ये इसको क्लिक करेंगे तो यहाँ नीचे ऑप्शन आ जाएगा FONT SIZE ट्वेल्व, इसको हम कर देंगे ट्वेल्व, ये हो गया ट्वेल्व। यही साइज़ जो है माई गॉव डॉट इन ने मांगा हुआ है। तो किसी बच्चे ने कहा था कि ये हम लोग कैसे करें, तो मैं उनको उसके लिए ये बता रहा हूँ, ठीक है। तो उसके बाद फोर्टीन जो है वो है हिंदी के लिए। अगर यही हिंदी होता है यहाँ पर, वैसे ही सिलेक्ट करेंगे और फोर्टीन जो है वो हिंदी के लिए कर देंगे, यहाँ से हो जाएगा फोर्टीन साइज़, ठीक। और उसके बाद हमें क्या कहा गया, LINE SPACING के लिए, किसके लिए कहा गया। आप यहाँ ना आप लिख भी सकते हो, अगर आप कुछ लिखना चाहते हो। इसको क्लिक किया आपने, अ, जैसे हम यहाँ मैं बता रहा हूँ LINE SPACING, LINE SPACING के लिए बताया गया है कि आपको वन पॉइंट फिफ्टीन रखनी है, वन पॉइंट फिफ्टीन ये LINE SPACING होनी चाहिए आपकी। तो LINE SPACING इसी तरह से आपने LINE SPACING के लिए इसको सिलेक्ट करना है। सबसे पहले आप इसको करेंगे सबसे पहले सिलेक्ट, सेलेक्ट ऑल हो गया। तो फिर उसके बाद फिर से उसी वाले एरो को दबाएंगे। उसको दबाने के बाद, अ, यहाँ आपको नीचे दिख रहा है फॉन्ट फॉर्मेटिंग, है ना। फॉन्ट फॉर्मेटिंग क्लिक करेंगे, यहाँ तो कुछ नहीं है। तो और ऑप्शंस देखते हैं, यहाँ पर ऑप्शंस आप देखिएगा, पैराग्राफ फॉर्मेटिंग है ना, पैराग्राफ फॉर्मेटिंग में आप चले गए तो यहाँ देखो LINE SPACING का ऑप्शन आ रहा है, ये LINE SPACING का ऑप्शन आ रहा है। आपने इसको क्लिक किया, LINE SPACING हमें चाहिए वन पॉइंट फिफ्टीन, तो इसको हम क्लिक करेंगे तो आप LINE SPACING को भी यहाँ से सेट कर लेंगे। ये हूबहू सॉफ्टवेयर जो है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, जैसे हम कंप्यूटर पे काम करते हैं वैसे ही अपने मोबाइल पे काम कर सकते हैं। जिन बच्चों के पास घर में लैपटॉप, कंप्यूटर, मोबाइल नहीं है तो वो माई गॉव डॉट इन के ऊपर मोबाइल से भी इस तरह से अपने डॉक्यूमेंट की सेटिंग करके हिस्सा ले सकते हैं, ठीक है। तो ये थी वीडियो, आपको कैसे लगी, अच्छी लगी होगी तो ज़रूर आप लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करेंगे, क्योंकि मुझे पता था कि आज लॉकडाउन है, लॉकडाउन के चलते बहुत सारे बच्चे जो हैं, अ, मोबाइल से ही अपना जो हुनर है वो दिखाना चाहेंगे, और अगर, अ, कंप्यूटर लैपटॉप नहीं है तो फिर हम कैसे हिस्सा लेंगे, उसके लिए मैंने ये आपको वीडियो बना के दिखाई है। आप बाकी वालों को भी शेयर कीजिए और ख़ुद भी अच्छे से इसको समझ लीजिए। धन्यवाद।
अब इसको सेव कैसे करना है ना, सेव कैसे करेंगे इसको, ये जो डॉट्स दिख रहे हैं तीन, यहाँ क्लिक करेंगे, यहाँ ऑप्शन आ रहे हैं new, open, save, save as. अब सेव एस कर लो आप इसको, सेव एस किया आपने, और सेव एस करने के बाद कहाँ पर सेव करना है आप इन तीनों ऑप्शंस में से चूज़ कर सकते हैं, ठीक है। आप जैसे दिस डिवाइस में करेंगे, ऐड ए प्लेस किसी दूसरी जगह करेंगे, यहाँ भी जैसे आप दिस डिवाइस में करेंगे, आप यहाँ पहले नाम चेंज कर लो इसका, यहाँ आप कुछ भी नाम रख लो, ठीक है, Aatmnirbhar Bharat कुछ भी लिखो, आत्मनिर्भर, इस तरह से आपने नाम लिख दिया। तो यहाँ दिस डिवाइस में चले गए, दिस डिवाइस में डॉक्यूमेंट्स में चले गए, और डॉक्यूमेंट्स में जा कर के आपने ये आप देखो सेव वाला ऑप्शन जो है ना ब्लू कलर का हो गया, आप इसको क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करोगे ये आपका उस फोल्डर में आपको जाके दिखेगा। अब आपने उस फोल्डर को, उम, पीडीएफ में कन्वर्ट करना है और फिर उसके बाद सेंड कर देना है, ठीक है।